Progress is a path which leads you to perfection. अगर थोड़ा थोड़ा प्रयास किया जाए तो हम परफेक्शन की तरफ बढ़ते जाते हैं। अगर अभी काम पूरा नहीं हुआ, नो प्रॉब्लम, धीरे धीरे करके जरूर होगा। ये सच है कि कोई एक दिन में परफेक्ट नहीं बनता, लेकिन कोशिश करते रहने से एक दिन जरूर बनता है। डेली थोड़ी थोड़ी लर्निंग, थोड़े थोड़े प्रयास आपको बेटर बनाने में हेल्प करते हैं। आज मैं आपके साथ वही छोटी छोटी hacks and tips share कर रही हूँ जो आपको आपका बेटर वर्जन बना देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। किचन वो प्लेस है जहाँ हमें सबसे ज़्यादा हाइजीन मेंटेन करना पड़ता है और वो भी प्लेस है जो सबसे ज़्यादा गंदा होता है। तो काउंटर टॉप को वाइप करने के बजाय मैं एवरी डे एटलीस्ट दिन में एक बार धोना पसंद करती हूँ। इसी बहाने मेरा काउंटर टॉप डीक्लटर भी हो जाता है, क्योंकि अगर काउंटर टॉप को वॉश करना है तो डेफिनेटली सारा सामान हटाना पड़ेगा और जब मैं वापस रखूंगी तो जो वहां सामान बिलोंग नहीं होता उनको मैं जगह पे रख दूंगी। यहाँ पे मुझे कभी भी पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं लगता, बस सामान हटाया और किचन के जो कपड़े वॉश करने के लिए डालना है उन्हीं को मैं यूज़ कर लेती हूँ वाइप करने के लिए। यहाँ बेसिन है, उसी की तरफ ढलान है तो सारा का सारा पानी खुद ब खुद बह जाता है। बस लास्ट में मैं वाइप कर देती हूँ। मैजिकल इफेक्ट आप खुद ही देख रहे हैं और सामान को बस वापस रख दीजिए। और चमकते हुए काउंटर टॉप पे जब आप काम करते हो ना तो मोटिवेशन की तो जैसे बारिश हो जाती है। आज मुझे मही बनाना था, मही इन द सेंस मलाई रखी हुई थी, उसे घी बनाना था। तो मैंने पहले ही मलाई को फ्रिज से निकाल के रख दिया था ऑलमोस्ट टू आवर्स पहले। मिक्सर पे जब आप मलाई को बनाते हैं तो बहुत जल्दी बन जाता है और मक्खन भी अच्छे से निकल जाता है। बस दो मिनट के लिए आप उसको ब्लेंड कर लीजिए। उसके बाद मैं ये मलाई उसी पैन पे निकालती हूँ जिस पे मैं उसको गरम कर सकूं। इसका मही मैं सेम बर्तन पे रख दूंगी जिस पे मलाई थी और कल मैं कढ़ी का प्लान कर लूंगी। यहाँ पे जो मैंने आपके साथ टिप शेयर की, इसका मेन मोटो यही था कि हाइजीन जब मेंटेन करना है तो उसके साथ डिक्लटरिंग को कोलैब कीजिए। साथ ही जब आप कोई काम करते हैं तो कोशिश कीजिए कि कम से कम बर्तन फैलें, क्योंकि ये जो स्पेशली घी वाले होते हैं इनको धोना डिफिकल्ट है। जार को वॉश करने के लिए मैंने इसमें थोड़ा लिक्विड सोप डाला और फिर से ग्राइंड कर लिया तो उसकी ब्लेड वगैरह अच्छे से साफ हो जाती है। मिक्सी को इमीडिएट अगर गंदी है तो वाइप करके, नहीं तो डायरेक्टली उसके प्लेस पे रख देती हूँ ताकि काउंटर टॉप की जो चमक है वो बनी रहे और वापस वो डीक्लटर ना हो।
अब मैंने घी बना लिया। अब ये इसमें आप देख रहे हैं कि थोड़ा बहुत घी अभी भी है, तो इसको मैं कहीं भी ऐसे टिल्टेड रख दूंगी ताकि सारा घी एक जगह आए। इसको डब्बे में पलटने के बाद ये जो बचा हुआ है इसका आप चाहे तो केक में डाल लें। मैं केक डेली नहीं बना सकती ऑब्वियसली, तो मैं इसमें जब चावल बनाती हूँ तो उसका पानी डाल के इसको वॉश करके चावल में यूज कर लेती हूँ। इस तरह से घी का इवन लास्ट ड्रॉप भी यूज होता है। इन सारी प्रोसेसेस में मे बी इनिशियली आपको लगे कि कितनी चिक चिक है, बट यकीन मानिए जब ये आपकी हैबिट और रूटीन में आ जाएंगे कभी भी इतना टाइम इसमें नहीं लगेगा। कई बार हमारी पूरी बॉडी तो मेंटेन होती है, बट हमारे जो आर्म्स होते हैं ना वो बहुत ऐसे पल्पी हो जाते हैं, यहाँ से स्किन झूल जाती है। इवन एल्बो के पास कुछ बल्ज जैसा निकल जाता है। इसका रीज़न ये है कि हमारा हैंड मूवमेंट कम हो रहा है। इसके लिए मैं कोशिश करती हूँ कि वीक में दो या तीन बार कोई हैवी कपड़ा मैं हैंड वॉश करूँ, maybe blanket, door mat, bedsheet. Bedsheet गीला होने के बाद अप्रॉक्स फोर टू फाइव के जी की हो जाती है, जो एग्जैक्टली उतनी होती है जि-, जितनी वेट लिफ्टिंग में डंबल्स के वेट होते हैं जो फीमेल के लिए यूज होता है। जब आप इनको लिफ्ट करते हो और रखते हो तो एग्जैक्टली आप आर्म एक्सरसाइज करते हो और आपके हैंड टोन हो जाते हैं। ये हैबिट मैं ऑलमोस्ट टू टू थ्री मंथ से फॉलो कर रही हूँ और मेरी आर्म्स में काफ़ी इम्प्रूवमेंट है। नेक्स्ट है, जब हमारी कभी पायल या बिछिया वगैरह कुछ टूट जाती है या हमें नहीं पहनना है तो मोस्टली हम उसको कहीं भी इस तरह से रख देते हैं और फिर जब हमें उन्हें बदलने के लिए जाना होता है तो पूरा घर ढूंढते बैठते हैं और कई बार तो गलती से यहाँ वहाँ चली भी जाती हैं। तो इसके लिए जो मैं टिप फॉलो करती हूँ वो हमेशा इवन जो उसके घुंघरू छोटे-छोटे पीसेस जो भी हैं उन सबको एक बॉक्स के अंदर इकट्ठा करके रख देती हूँ और उसके ऊपर फिर लेबलिंग कर देती हूँ कि ब्रोकन ज्वेलरी। नाउ अब ये बॉक्स है, ट्रांसपेरेंट है, इसको मैं अपनी मेन ज्वेलरी के पास ही रखती हूँ तो मुझे अलग से ढूंढना नहीं पड़ता, नेक्स्ट टाइम इमीडिएटली मिल जाती है। स्पाइस के मसाले में अगर आप नमक रखेंगे तो आपने नोटिस किया होगा कि वो रस्ट हो जाते हैं। नॉट ओनली वो स्पेशली कटोरी, इवन द पूरा कंटेनर। इसके लिए मैं कहूँगी कि आप नमक किसी और ग्लास जार या सेरेमिक जार में रखें, आपको मार्केट से खरीदने की जरूरत नहीं है। जैसे ये हनी का जार था, मैंने उसी में सॉल्ट रख दिया। सॉल्ट के लिए आप प्लास्टिक के स्पून यूज ना करें, क्योंकि अगर आप नोटिस करेंगे वो धीरे-धीरे उसमें क्रैक आना शुरू हो जाते हैं। आप इस तरह के जो कॉफ़ी मग होते हैं उनके स्पून यूज कर सकते हैं। यहाँ पे जब मैंने उसको यूज़ किया, ये काफ़ी बड़ा था, उस जार में फिट नहीं हो रहा था। अब मैं इसको तोड़ तो सकती नहीं, तो मैंने एक वुडन स्पून जो डिस्पोजेबल होता है वो लिया, जितना एक्स्ट्रा लेंथ थी उतना कट कर दिया। वुडन रस्ट नहीं होगा और आपकी फैमिली सेफ है। और क्योंकि जार छोटा है तो इसको रखने की झंझट नहीं, जहां आपने स्पाइस बॉक्स रखा है वहीं बाजू में ही आप ये सॉल्ट रख सकते हैं, इजी टू हैंडल।
Next is this changes हमें काम होने का सेटिस्फैक्शन देते हैं। यहाँ पे कोई ड्रॉर नहीं है तो मैंने एक कार्डबोर्ड को ड्रॉर की तरह यूज किया है। टॉप में डोंट वरी, ये वीडियो का पार्ट नहीं था। मैंने एक नया प्रोजेक्ट शुरू किया है जिसमें मैं ऑर्गेनाइजेशन और क्लीनिंग के शॉर्ट वीडियोस बनाऊंगी, जिसमें आप सिर्फ फोर या फाइव मिनट के ऑर्गेनाइजेशन और क्लीनिंग कैसे कर सकते हैं। जब हम पेंटिंग करवाते हैं तो फर्नीचर को तो वो रैप कर देते हैं, पर जो ग्रेनाइट का एरिया है या टाइल्स है उसको वो कवर अप नहीं कर सकते, जो पेंटने की वजह से बहुत ही ऑड दिखते हैं। अगर उसको आप सिंपली ऐसे खरोचने जाएंगे तो बहुत टाइम लगेगा। तो आप लीजिए एक वायर मैश, थोड़ा सा उसको गीला करके इस तरह से हॉरिजॉन्टली रब कीजिए और बस सिंपली एक कपड़ा लेके वाइप कर दीजिए। आप डिफरेंस देख सकते हैं कि जरा से में ही कितना चेंजेस आ गया है। इसी तरह जो ग्रेनाइट के एरिया है उसको आपको बहुत रब नहीं करना है, बट हल्के हाथों से जब उसको आप रब कर देंगे उसमें अलग ही फिनिशिंग आ जाएगी। तो कई बार घर क्लीन होता है बट इन चीजों की वजह से गंदा दिखता है। नेक्स्ट जो टिप है वो सभी को रिलेट कर पाएंगे। हमारे घर में बहुत सारे ड्रॉर, अलमीरा होती हैं और उनमें जो लॉक होते हैं उनकी कीज होती हैं और वो कीज लगभग सारी की सारी एक जैसे होती हैं। अब कौन सी की किस कबर्ड या अलमीरा की है, very difficult to figure out. फिर हमें एक एक की लगा के चेक करना पड़ता है कि कौन सी की किसकी है, या तो की हमें वहीं लगा के रखना पड़ता है। तो इसके लिए एक हैक ये है कि आप कोई भी कलर पेपर लीजिए और फिर उसको एक शेप में कट कर लीजिए। दो एक जैसे शेप बनाइए, एक की के साथ लगा दीजिए सेफ्टी पिन या धागे की हेल्प से और दूसरा कबर्ड के एक कॉर्नर पे। इस पे कोई डिजाइन या पैटर्न आप बना सकते हैं या इवन आप स्टिकर्स ले सकते हैं जो मार्केट में रेडीमेड मिलते हैं। ये स्टिकर लगाने से अलमारी का लुक खराब नहीं होगा बल्कि इन्हांस हो जाएगा। आप कबर्ड के किसी भी कॉर्नर पे इस तरह से टू साइडेड टेप की हेल्प से चिपका सकते हैं। नाउ आपको जो भी कबर्ड खोलना है उसकी मैचिंग का स्टिकर देख के ओपन कर लीजिए। होप आपको आज का ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक के लिए take care and lots of love from Rebounce Again...Confidently. Bye bye.